जैपुर में स्वास्थ ववन के बाहर लेब टेक्निशनों और सहायक रेडियोग्राफर्स ने विरोध प्रदर्शन किया प्रदर्शन कारियों ने दिसंबर 2022 में होने बाली सीधी भरती को निरस्थ करने की मांग की है उनकी मांग है कि लिखित परिख्या से ये भरती हो सीधी भरती में फरजी वाड़े की उन्होंने आशंकर जिताई प्रदर्शन कारी कहते हैं कि राज्य स्वास्त एवं परिवार कल्यान संस्था को सीधी भरती कराने का आदेश दिया है जबकि उन्हें सीधी भरती कराने या लिखित परिख्या कराने का कोई तजर्वा नहीं है ये एक प्रशिक्षन संस्थान है जो इस भरती को कराने का हकतार नहीं है बकौल प्रधर्शनकारी राजस्थान में लैब टेक्निशन्स और सहायक रेडियोग्राफर्स के लिए तीन से चार साल पढ़ाई करने ही पड़ती है फिर डिग्री डिप्लोमा मिलते हैं लेकिन दूसरे कई राज्जों में दो महिने में डिग्री डिप्लोमा मिल जाते हैं 2020 की भरती में भी बाहरी राज्जों के ही अधिकांश लोगों ने सीधी भरती में नौकरी हासिल की थी ऐसे में जिन लोगों ने 3-4 साल मेहनत कर पढ़ाई की उनकी मेहनत बेकार हो गई